कैसे हैं आप सब उमीद करती हूं आप लोग अच्छे होंगे आज आपकी वर्क्षीट नमबर 6 यह मैट्स की है इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम दोनों में आई है तो हम बना लेंगे अपनी लेबर कर लेंगे अच्छे से वर्क्षीट को डेट डाल देंगे अपना अपने टीचर का नाम आप लोग लेख लेंगे चलिए तो पढ़ना शुरू करते हैं यह आपकी मैट्स की वर्क्षीट है अच्छे पीटा आप लोग के साथ एक बात शेयर यह करनी थी कि पहले मैं के बना रही थी अब मैं 9 और 10 की वर्क्षीट बनाऊंगी लेकिन 9 और 10 क पूरी वर्क्षीट में सिर्फ आपको आंसर सच्छे से एक्सप्लेइन करोंगे तो अगर आपके भाई बहन या कोई और ऐसा है जिसको जरूरत है 9 और 10 की वर्क्षीट की तो आप उने शीयर करें चलिए हम पढ़ना शुरू करते हैं यहां लिखा है बोड गेम आज हम लो आपके 100 तक counting दी गई है ठीक है यहां आपसे कहा गया है कि आप बिल्कुल साफ सेड़ी की तरह लूडो की गोटे और डाइस को ले लें क्या है इस गेम में तो चलिए देखते हैं तो board game का introduction यहां आपको दिया गया है prepare your own game by written number 1200 on a piece of paper, a cardboard और a chart paper अब बोलते हैं यह game आपको खोद अपना game अपने आपसे बनाना है कैसे बनाना है आपको चाहें एक paper का टुकड़ा ले लीजिए चाहें cardboard ले लीजिए चाहें चाहें चार्ट पेपर ले लीजिए जो आपको लेना है आप ले लीजिए उसमें एक स सौता गिंती लिख लीजिए we can play this game with our friends or family members यह game हम किसके साथ खेल सकते हैं अपनी family members के साथ अपने friends के साथ यह game हम खेल सकते हैं to play this game we should have one dice or different colors coin dependent upon number of person playing या आप बोलते हैं कि इस game को खेलने के लिए हमें सबसे पहले एक dice की जरूरत होगी और इसके इलावा हमें different color के coins की ज लेकिन यह depend तब उस पर करता है कि आपके साथ खेलने वाले लोग कितने हैं अगर दो लोग खेलने हैं तो आप दो गोटी ले लेंगे अगर पांच लोग खेलने हैं तो आपको पांच गोटी की ज़रूरत पड़ेगी ठीक है rules to play play के rules क्या है चलिए देख लेते हैं तो यह गेम को start करने के लिए आपको एक dice को फेकना है and whatever number comes on dice you need to speak that number ठीक है फिर जो number आपका dice पे आता है उस number को आपको पढ़ना है बोलना है जोर से and put your coin on the board by going forward as per the number on the dice यानि फिर आपको क्या करना है जो number आपके dice में आया मान लीजी आपका 4 आया तो आपको क्या करना है 1,2,3,4 अपनी जो आपका coin है उसको 4 पे ले जाके रख देना है और forward करना है आगे बढ़ाना है ठीक है बिल्कुल आप इसको मान सकते हैं कि जैसे हम लोग साप सेड़ी खेलते हैं कुछ-कुछ ही वैस तो skip 3 number on the board and should repeat in the same way ठीक है आप बोलते हैं कि मान लीजी एग्जैंपल के तौर पर आपके dice आपने फेका तो उसमें जो show number हो रहा है वो आपका 3 हो रहा है तो आपको क्या करना है कि 3 को skip करके आपको मतलब 2 skip करके तीसरे वाले column में आपको बैठ जाना है ठीक है और इसी तर जाना है ना अदर परसेंड विल फॉलो सेम प्रोसेस आफ्टर इस थो ऑफ़ डाइस यानि की सेम पहले आपने एक बार भीगा आपके बाद दूसरा परसें पहलेगा उसके बाद जितने लोग हैं वो सेम इसी तरह से चलेंगे और फिर आपकी दुबारा से बारी आएगी यानि ये क्लॉक वाइस चलेगा सबकी बारी एक एक बार आती रहेगी ठीक है उसके बाद बोलते है दा हूँ दा वन रीच हंडेट फॉर्स इस दविनर यानि वो जो सो पे सबसे पहले पहुंचेगा वो विनर हो जाएगा है ना सेम वही गे में आपका किसके तरह साप में भी होता है लेकिन साप सेड़ी में आपको थोड़े से पावर अप मिल जाते हैं यानि सेड़िया मिल जाती है और थोड़ा सा आपको पावर लो भी हो जाता है साप आपके काट लेता है तो आपको नीचे भी आना पर जाता है है ना बस यह बहुत कुछ साप सेड़ी ज कौन आया और लास्ट कौन आया यह आप लोग लिख लेंगे यह मेरी तरफ से आपके लिए वर्क है बागी इस वर्क्षिट में आपको आज कुछ नहीं करना चले तो आची वीडियो करतें आची वर्क्षिट में बस इतने हैं अगर आपको वीडियो बसने आई हो तो इस मैचे को स्क्राइब करें थैंक यू फॉर वाचिए